हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। Welcome to my youtube channel. आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे placenta या अपरा के बारे में। इसमें सबसे पहला पॉइंट होगा कि अपरा किसे कहते हैं, placenta की डेफिनेशन के बारे में देखेंगे। इसके बाद में दूसरा पॉइंट होगा अपरा का विकास किस प्रकार से होता है, इसके बारे में चर्चा करेंगे। तीसरा पॉइंट है अपरा के कार्य क्या क्या होते हैं, यानी अपरा के फंक्शंस देखेंगे। चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल cp study को सब्सक्राइब नहीं किया तो, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला पॉइंट है अपरा की परिभाषा, यानी डेफिनेशन ऑफ placenta, यानी placenta की परिभाषा के बारे में बात करेंगे। यह एक प्रकार की ऐसी संरचना होती है जिसके द्वारा भ्रूण एवं मादा के रुधिर, यानी यह एक इस प्रकार की स्ट्रक्चर होती है जिसमें भ्रूण एवं मादा का रुधिर में पदार्थों का विनिमय होता है, यानी पदार्थों का जैसे पोषक पदार्थ हो गए, ऑक्सीजन हो गई, सी ओ टू हो गई, इन सब का क्या होता है, विनिमय होता है, यानी आदान प्रदान होता रहता है। और इस प्रकार की जो स्ट्रक्चर होती है उसे क्या कहते हैं, placenta या अपरा कहते हैं। इसके बाद में दूसरा पॉइंट देखते हैं कि अपरा का विकास, यानी डेवलपमेंट ऑफ placenta, यानी अपरा का विकास किस प्रकार से होता है। ब्लास्टोसिस्ट या ब्लास्टुला अवस्था तक भ्रूण अवस्था में से जुड़ी नहीं होती, यानी जो निषेचन होता है उसके बाद में जो ब्लास्टुला होती अवस्था होती है वह भ्रूण से जुड़ी हुई नहीं होती और इस समय तक यह स्वयं पोषण पर निर्भर होती है, यानी जब तक यह ब्लास्टुला अवस्था भ्रूण के गर्भाशय से नहीं जुड़ी रहती तब तक यह स्वयं से पोषण प्राप्त करती है। यानी ब्लास्टुला अवस्था जब भ्रूण से भ्रूण से placenta द्वारा जुड़ जाती है उसके बाद में यह placenta के द्वारा भोजन या पोषण प्राप्त करती है। इसके बाद ब्लास्टुला गर्भाशय की दीवार में प्रत्यारोपित होकर उससे पोषण प्रदान करती है, यानी इसके बाद में जो ब्लास्टुला अवस्था होती है वह भ्रूण के गर्भाशय में प्रत्यारोपित हो जाती है और प्रत्यारोपित होने के बाद में एक स्ट्रक्चर बनाती है, उसे placenta कहते हैं और placenta के द्वारा पोषण प्रदान करती है। जो कोरक पुटी होती है ब्लास्टोसिस्ट के रोपण के पश्चात, यानी ब्लास्टुला गर्भाशय की दीवार में प्रत्यारोपित हो जाता है और यह रोपण के पश्चात चार अतिरिक्त भ्रूणीय झिल्लियों का निर्माण करता है, जिन्हें क्रमशः एमनियोन, कोरियोन, एलेक्टोइस और योकसेक, इन सब झिल्लियों का निर्माण होता है। इस समय ब्लास्टुला के चारों तरफ एक सतह का विकास होता है। जो ब्लास्टुला अवस्था होती है इसके चारों तरफ एक सतह का निर्माण होता है जिसे कोरियन या जरायु कहते हैं। ब्लास्टुला अवस्था यहाँ पर अंगुलीनुमा उभार बनाती है इस प्रकार से, जिन्हें कोरियोन जरायु कहते हैं। जरायु की भीतरी सतह पर एक झिल्ली बन जाती है जिसे एमनियोन कहते हैं। कोरियोन में असंख्य अंगुली समान संरचनाएं बन जाती हैं, यानी जो ये कोरियन होती है कोरियोन विलाई होती है, इसमें असंख्य अंगुलीनुमा जो स्ट्रक्चर बनती है इसे जरायु या कोरियोनिक विलाई कहते हैं। इन्हीं अंकुरों के द्वारा भ्रूण में कोरियोन का संबंध गर्भाशय की दीवार से हो जाता है। ये जो कोरियोनिक विलाई बन रही है यहाँ पर, इन्हीं के द्वारा जो गर्भाशय की दीवार से इनका संबंध हो जाते हैं, यानी एक दूसरे से जुड़ जाते हैं। गर्भाशय के अंत स्तर पर भी अंकुर बन जाते हैं और गर्भाशय तथा भ्रूण के अंकुर या विलाई परस्पर जुड़कर भ्रूण को गर्भाशय की दीवार से जोड़ देते हैं और इसी संरचना को placenta या अपरा कहते हैं। यानी कहने का मतलब यह है, यह जो गर्भाशय की जो दीवार है, ये जो गर्भाशय की जो दीवार है, इससे जो भ्रूण होता है, ये जो भ्रूण है वह एक स्ट्रक्चर द्वारा यहाँ पर जुड़ जाता है और इसी संरचना को क्या कहते हैं, अपरा या placenta कहते हैं। जो भ्रूण होता है इसके चारों तरफ तीन झिल्लियों का निर्माण होता है, जिन्हें क्रमशः क्या बोलते हैं, कोरियोनिक, एमनियोनिक और योकसेक बोलते हैं। जो गर्भाशय होता है, यूट्रस होता है और जो भ्रूण होता है वह एक झिल्ली द्वारा या संरचना द्वारा नाभि से जुड़े रहते हैं। इन्हें क्या बोलते हैं, placenta या अपरा बोलते हैं। और जो placenta का निर्माण लगभग 10 सप्ताह का समय लगता है, यानी जो अपरा या placenta का जो निर्माण होता है उसमें कितना समय लगता है, लगभग 10 सप्ताह का समय लगता है। और यह placenta गर्भावधि यानी जब तक गर्भाशय में यूट्रस या भ्रूण रहता है तब तक यह बना रहता है। placenta भ्रूण के जिस स्थान पर जुड़ा रहता है उसे नाभिरज्जु या एम्बिलिकल कॉर्ड बोलते हैं। यानी जो placenta हुआ है नाभि के जिस स्थान पर जुड़ा रहता है उसे एम्बिलिकल कॉर्ड बोलते हैं। मनुष्य में किस प्रकार का placenta या अपरा पाया जाता है, उसका नाम है कोरियो एलेंटोइक प्रकार का placenta पाया जाता है। यह अंकुर गर्भाशय की रक्त कोशिकाओं से पोषक पदार्थ तथा यानी जो ये अंकुर होते हैं यह गर्भाशय की रक्त कोशिकाओं के द्वारा जुड़े रहते हैं और पोषण पदार्थ जैसे O2 हो गई, CO2 हो गई, इन सब का आदान प्रदान करके रक्त द्वारा भ्रूण में पहुंचा देते हैं। एमनियन झिल्ली के भीतर तक भीतर एक द्रव भरा रहता है जिसे एमनियोटिक द्रव कहते हैं। है इसके अंदर जो ये द्रव भरा रहता है इसे क्या बोलते हैं, एमनियोटिक द्रव बोलते हैं। इसी द्रव में भ्रूण अवस्था में तैरता रहता है, यानी जो एमनियोटिक फ्लूइड है इसी में क्या जो भ्रूण होता है वह तैरता रहता है। इसके बाद में हम बात करते हैं placenta के function, function of placenta या अपरा के कार्य की। placenta क्या क्या कार्य करता है। सबसे पहला कार्य है पोषण यानी न्यूट्रिशन। placenta के माध्यम से पोषण पदार्थ मां के रक्त से होते हुए भ्रूण के रक्त में पहुंचते हैं। दूसरा पॉइंट है श्वसन। मां के रक्त में उपस्थित O2 भी placenta के द्वारा भ्रूण तक पहुंचती है। अतः placenta जो होता है वो श्वसन क्रिया में भी सहायक होता है। तीसरा पॉइंट है उत्सर्जन। भ्रूण में अपशिष्ट पदार्थ, जो भी अपशिष्ट पदार्थ बनते हैं वह CO2 अपरा के माध्यम से मातृ उत्कोष में पहुंचते हैं। चौथा पॉइंट है प्रतिरक्षा या इम्यूनिटी। माँ के रक्त में उपस्थित प्रतिरक्षी पदार्थ भी placenta के माध्यम से ही भ्रूण में पहुंचते हैं। परिणाम स्वरूप भ्रूण की विभिन्न प्रकार के रोगों से सुरक्षा करते हैं। कौन? प्रतिरक्षी पदार्थ। पांचवा पॉइंट है रोगजनकों का परिवहन। माता के जो रोग हो गए वह ब्लड के द्वारा या placenta के द्वारा भ्रूण में पहुंचते हैं, यानी रोगों का भी परिवहन किसके द्वारा होता है? placenta के द्वारा। सिक्स्थ पॉइंट है हार्मोन्स का स्त्राव, यानी सेक्रीगेशन ऑफ हार्मोन्स। placenta एक अस्थायी अंतःस्रावी ग्रंथि की तरह कार्य करती है और इसमें H C G, H P L, estrogen और प्रोजेस्टेरोन व रिलैक्सिन हार्मोन का स्रावित होती है। तो दोस्तों आज की वीडियो अपनी इतनी थी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करना। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल cp study को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care friends. Thank you guys.